हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप सीखेंगे कि आप Adobe Photoshop में passport size photo कैसे बना सकते हैं। तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं दोस्तों कि मेरे पास कुछ इस प्रकार से फ़ोटो था। इस फोटो में मैंने क्या किया, सबसे पहले तो मैंने इस फोटो का बैकग्राउंड को रिमूव किया है। उसके बाद मैंने अपने अनुसार से फोटो का बैकग्राउंड में कलर को फिल किया, जैसे कि आप लोग देख रहे हैं। उसके बाद मैंने passport size photo बनाया दोस्तों। तो अगर जो आप भी सीखना चाहते हैं कि सभी काम Adobe Photoshop में कैसे किया जाता है दोस्तों, तो वीडियो पर बन रहेगा दोस्तों। चैनल पर नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। और चलिए मैं आपको सारा स्टेप बाय स्टेप में समझाता हूँ कि आप Adobe Photoshop में ये सभी काम कैसे कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, इसे इसको यहाँ से मिनिमाइज कर देता हूँ और अपना Adobe Photoshop को मैं यहाँ से मैं ओपन कर लिया हूँ दोस्तों। ओपन हो जाने के बाद दोस्तों सबसे पहले मैं क्या करूँगा, अपना Photo को ओपन कर लूँगा। तो चलिए मैं Photo को ओपन करने के लिए मैं फाइल पर क्लिक करता हूँ और उसके बाद मैं ओपन करता हूँ। तो मैं अपने लोकेशन से Photo को ओपन कर लूँगा, या फिर आप कीबोर्ड से कंट्रोल ओ बटन को भी प्रेस कर सकते हैं। अब चलिए मैं अपने यहाँ से Photo को मैं ओपन कर लेता हूँ। मैं इसी Photo को आपको passport size photo बनाना सिखाऊंगा और इसमें बैकग्राउंड भी चेंज आपको करना सिखा दूंगा। तो मैंने Photo को देख सकते हैं दोस्तों कि मेरा Photo कुछ इस प्रकार से है, इसको मैंने ओपन कर लिया दोस्तों। जब दोस्तों आपका Photo ओपन हो जाएगा दोस्तों तो आपको इधर देख सकते हैं कि लेयर पैनल में एक आपको लेयर दिखाई देगा, Photo का लेयर रहेगा। अगर जो आपके Adobe Photoshop में ये लेयर पैनल शो नहीं करा तो दोस्तों दोस्तों सबसे पहले आपको मेनू बार में विंडो का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। उसमें आपको लेयर ऑप्शन को टिक कर कर दीजिएगा तो आपका भी लेयर पैनल इस प्रकार से शो करेगा दोस्तों। तो लेयर पैनल में देखिएगा दोस्तों कि आपको एक वन एक लेयर दिखाई देगा, तो इस पर आपको क्लिक करना है, उस, उसके बाद इस पर राइट क्लिक करना है, उसके बाद आपको यहाँ से डुप्लीकेट लेयर कर देना है। तो ये आपका यहाँ से ओके कर दीजिएगा तो ये आपका दो लेयर होगा। जैसे कि देख रहे हैं कि ये वन हुआ, ये टू हुआ, या फिर आप कीबोर्ड से कंट्रोल जे बटन भी प्रेस कर सकते थे डुप्लीकेट लेयर बनाने के लिए। तो मैंने यहाँ डुप्लीकेट लेयर बना दिया दोस्तों। उसके बाद मैं क्या करूँगा, इसको हाइड कर दूंगा। जैसे कि ये टिक रहेगा तो इसको आपको अनटिक कर देना है। इतना काम करने के बाद दोस्तों आपको टूल पैनल पर जाना है। टूल पैनल पर जाने के बाद आपको इस प्रकार से मैं पॉलीगॉन लासो टूल का यूज़ कर रहा हूँ बैकग्राउंड रिमूव करने के लिए, तो इस टूल को आपको भी सिलेक्ट करना है दोस्तों। मैंने इस टूल को सिलेक्ट कर लिया। उसके बाद दोस्तों अब चलिए मैं आपको सारा कंप्लीट प्रोसेस प्रोसेस आपको समझाता हूँ कि आप Adobe Photoshop में कैसे बैकग्राउंड रिमूव करिएगा। तो मैं आपको कर कर दिखा देता हूँ। जैसे कि मान लीजिए मैं इस यहाँ से सिलेक्शन बनाता हूँ इस प्रकार से, इस प्रकार से मैंने सिलेक्शन बनाया, यहाँ से यहाँ पर मैंने क्लिक किया और कुछ इस टाइप से जैसे कि आप देख रहे हैं, अब यहाँ से ध्यान से समझिएगा। इस प्रकार से मैंने क्लिक किया, उसके बाद मैं यहाँ पर क्लिक किया हूँ और कुछ इस टाइप से क्लिक करते हुए आपको थोड़ा सा टाइम देकर अपना सिलेक्शन बनाना दोस्तों Photo का, तो बेहतर बनेगा। कुछ इस टाइप से जैसा कि आप लोग देख रहे हैं मैंने किया है, इसी टाइप से दोस्तों आपको Photo को सिलेक्शन बनाने बना, बनाते हुए चलना है। मैं थोड़ा सा आपको कर कर दिखा देता हूँ और इस टाइप से आपको उसी पॉइंट पर ला करके मैं इसको मिलाया हूँ। मिलाने के बाद दोस्तों आपको कीबोर्ड से डिलीट बटन को प्रेस कर दीजिएगा तो देख सकते हैं कि आपका बैकग्राउंड अच्छी प्रकार से यहाँ पर रिमूव हो चुका है दोस्तों। तो इसी प्रकार से दोस्तों मैं सभी Photo का बैकग्राउंड को मैं रिमूव कर देता हूँ पॉलीगॉन लासो टूल की मदद से। तो फटाफट मैं जल्दी से कर देता हूँ। आप भी इसी प्रकार से दोस्तों आप भी अपना Photo का बैकग्राउंड रिमूव कर लीजिएगा, बिल्कुल अच्छे प्रकार से कीजिएगा, थोड़ा सा टाइम देकर कीजिएगा दोस्तों, जल्दबाजी में नहीं करना है आपको, थोड़ा सा स्थिर से करना है और धीरे धीरे करना है, तो आपका भी बैकग्राउंड रिमूव बिल्कुल अच्छे प्रकार से होगा दोस्तों। तो चलिए मैं आगे का प्रोसेस आपको मैं कर लेता हूँ जल्दी जल्दी फटाफट।
तो दोस्तों आपने देखा कि मैंने आपको पॉलीगॉन लासो टूल की मदद से अपने फ़ोटो का इस प्रकार से बैकग्राउंड को मैंने रिमूव कर लिया दोस्तों। आप भी दोस्तों कुछ इसी टाइप से अपने फ़ोटो को बैकग्राउंड रिमूव कर लीजिएगा। आप फ़ोटो को जूम और जूम इन करके जूम आउट भी करके अपने फ़ोटो का बैकग्राउंड रिमूव कर सकते हैं। फ़ोटो को जूम करने के लिए आप कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस कीजिएगा दोस्तों तो आपका फ़ोटो जूम होगा और कंट्रोल माइनस फ़ोटो आपका फ़ोटो जूम आउट होता है। तो इस प्रकार से दोस्तों अपने फ़ोटो को जूम और जूम आउट करके अपना अपने अनुसार से अपना बैकग्राउंड को इस प्रकार से रिमूव कर लिया है दोस्तों। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको मैंने बताया किस प्रकार से आप अपने फ़ोटो को बैकग्राउंड को आप रिमूव कर सकते हैं पॉलीगॉन लासो टूल की मदद से। उसके बाद आप मैं आपको बताऊंगा कि आप आपका जो बैकग्राउंड रिमूव हुआ दोस्तों, इसमें आप अपने अनुसार से किसी भी कलर का कलर को कैसे फिल कर सकते हैं। तो इसमें कलर को फिल करने के लिए सबसे पहले आपको अपना लेयर पहले वाला लेयर पर आ जाना, जैसे कि जो मैंने बैकग्राउंड रिमूव किया था दोस्तों, ये ये वाला लेयर हुआ यहाँ पर, उसके बाद नीचे वाला लेयर हुआ, ये मेरा पहले का फोटो लेयर था, इस पर मैंने क्लिक किया। उसके बाद आपके यहाँ पर नीचे में देखिए लेयर पैनल में एक ऑप्शन आपको मिलेगा जिसका नाम रहेगा create a new adjustment layer, इस पर मैं क्लिक करता हूँ। उसके बाद आपको सोल्ड कलर पर क्लिक करना है। क्लिक कीजिएगा दोस्तों, देख सकते हैं कि आपका जो फोटो फोटो का बैकग्राउंड रहेगा उसमें आपको कलर फिल हो जाएगा। तो आप अपने अनुसार से दोस्तों यहाँ से कलर को सिलेक्ट कर लीजिएगा, जो भी आपको लगता है कि मैं एक कलर को फिल करना चाहता हूँ उसी कलर को आप यहाँ से फिल कर सकते हैं दोस्तों। चलिए मैं कुछ इस प्रकार से कलर को मैं सिलेक्ट कर लिया हूँ। उसके बाद मैं यहाँ से ओके कर देता हूँ दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं। तो तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि आपका जो फोटो का बैकग्राउंड रहेगा उसमें आ, आप अपने अनुसार से इस प्रकार से कलर को चेंज कर सकते हैं दोस्तों। इतना काम करने के बाद दोस्तों अब मैं चलिए आपको समझाता हूँ कि आप अपने फ़ोटो को थोड़ा सा एडिट कैसे कर सकते हैं। तो एडिट करने के लिए दोस्तों जो आपका जो बैकग्राउंड जो रिमूव हुआ था दोस्तों उस बार लेयर पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको कीबोर्ड से कंट्रोल एम बटन को प्रेस करना है और इस बीच वाले ग्राफ को थोड़ा सा पकड़कर आपको ऊपर की ओर उठाना है। थोड़ा सा उठाइएगा, ज़्यादा नहीं उठाइएगा। अपने जो फेस का जो देखिएगा ब्राइटनेस कम हो रहा है या फिर ज़्यादा, उसी अनुसार से आपको इसको उठाना या फिर नीचे करना है। तो इसको मैं यहाँ से ओके कर देता हूँ और कीबोर्ड से मैं कंट्रोल एल एल बटन को प्रेस करता हूँ और इस वाले लेवल को भी थोड़ा सा पकड़ कर आपको ऊपर नीचे जैसे भी आपको लगे सही है तो उसको उसको आपको करना है दोस्तों। तो यहाँ से मैं ओके कर देता हूँ दोस्तों। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि थोड़ा सा फोटो में ब्राइटनेस बढ़ा तो ये काफ़ी क्लीन भी दिख रहा है और अच्छा भी दिख रहा है। इतना काम दोस्तों आपको करना है। अब चलिए मैं आपको passport size photo के रिकॉर्डिंग को मैं क्रॉप करता हूँ और एक पेपर पर मैं सेट करता हूँ। तो क्रॉप करने के लिए दोस्तों आपको क्रॉप टूल को सिलेक्ट करना है, जैसे कि आपने देखा है कि मैंने क्रॉप टूल को सिलेक्ट किया दोस्तों। उसके बाद आपको विड्थ में लिखना है 1.2 इंच और हाइट में लिखना है 1.5 इंच और रेजुलेशन में रहेगा 300 यानी कि 300 रहेगा। इस प्रकार से दोस्तों आपको सबसे पहले अपने क्रॉप टूल का सेटिंग इस प्रकार से करना है दोस्तों। उसके बाद चलिए क्रॉप टूल को इस प्रकार से आपको अपने फ़ोटो पर इसको क्रॉप करना है, जैसे कि आप देख रहे हैं। क्रॉप करने के बाद दोस्तों आप अपने अनुसार से इसको एडजस्टमेंट कर लीजिएगा, जैसा कि आप देख रहे हैं थोड़ा सा इस प्रकार से मैंने किया, उसके बाद मैं यहाँ से ओके कर देता हूँ दोस्तों। तो देख सकते हैं दोस्तों मेरा फ़ोटो यहाँ पर क्रॉप हो चुका है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि मैंने क्रॉप टूल की सहायता से अपने पासपोर्ट साइज़ फोटो को रिकॉर्डिंग अपने फोटो को क्रॉप कर लिया दोस्तों। इतना काम करने के बाद दोस्तों आप चलिए मैं सभी लेयर को ग्रुप कर लेता हूँ। ग्रुप करने के लिए आपको सभी बॉक्स पर जो अनटिक रहेगा उसको आपको टिक करना है। उसके बाद आपको कीबोर्ड से कंट्रोल ई बटन को प्रेस करना है, तो ये आपका एक लेयर बन जाएगा, यानी कि एक ग्रुप में हो जाएगा। उसके बाद मैं चलिए अपना एक पेज लेता हूँ, उस पर मैं इसको सेट करता हूँ। तो पेज लेने के लिए आपको फाइल पर क्लिक करना है, उसके बाद आपको न्यू पर क्लिक करना है, या फिर आप कीबोर्ड से कंट्रोल एन बटन को भी प्रेस कर सकते हैं। उसके बाद आपको कस्टम साइज मिलेगा, तो इसमें आपको फोर गुना सिक्स को इसको सिलेक्ट कर, कर लेना। उसके बाद आपको बीच में लिखना है सिक्स और हाइट में आप, आपको लिखना है फोर, यानी कि उल्टा कर देना है इसको। उसके बाद आपको यहाँ से ओके कर देना, तो आपका जो पेज रहेगा कुछ इस प्रकार से क्रिएट हो जाएगा। उसके बाद मैं चलिए आपको मूव टूल को आपको सिलेक्ट कर लेना। मूव टूल को सिलेक्ट करने के बाद अपने फोटो को इस प्रकार से पकड़ना है और अपने पेज पर ला करके इसको छोड़ देना है। जैसा कि आप देख रहे हैं तो देख रहे हैं तो आपका फोटो अपने पेज पर आ जाएगा। अब मैं चलिए अपना फोटो को यहाँ पर एडजस्टमेंट कर लेता हूँ दोस्तों। तो दोस्तों अगर जो आप चाहते हैं कि अपने फोटो को चारों तरफ से बॉर्डर लगाना चाहते हैं दोस्तों, तो बॉर्डर लगाना मैं आपको सिखा देता हूँ। बॉर्डर लगाने के लिए आपको एडिट पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ से स्ट्रोक ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना दोस्तों। इसमें आपको कलर को सिलेक्ट कर लेना, जो भी आप कलर रखना चाहते हैं। चलिए मैं ब्लैक को सिलेक्ट कर लिया हूँ और बीच में आपको फोर पिक्सल लिख देना है। उसके बाद यहाँ से ओके कर देना है, तो आपके फोटो को चारों तरफ से देख सकते हैं कि बॉर्डर लग जाएगा दोस्तों। यानी कि इस प्रकार से दोस्तों आप अपने फोटो को चारों तरफ से बॉर्डर लगा सकते हैं दोस्तों। अब चलिए आपको कीबोर्ड से अल्ट और शिफ्ट को प्रेस रखना है और इस प्रकार से अपने माउस से अपने फोटो को आगे की ओर ड्रैग करना है दोस्तों। जैसा कि आप देख रहे हैं तो आपको फोटो ड्रैग होगा, वो भी सेंटर में होगा। इसी प्रकार से दोस्तों आपको करना है। तो मैं अपने पेज पर चार फोटो को मैंने सेट किया है और सभी को इस प्रकार से आपको टिक कर देना है, जैसे कि देख रहे हैं इस पर प्रकार से। और जो आपका पेपर वाला रहेगा लेयर उसको आपको टिक आउट नहीं करना, सिर्फ आपका फोटो वाला लेयर को टिक करना है। जब आप टिक कीजिएगा दोस्तों तो ऊपर में देखिए आपको ऑप्शन मिलेगा इसको सेंटर को एडजस्टमेंट करने का। तो आप इस प्रकार से ऊपर का मैं सेंटर को एडजस्टमेंट कर लेता हूँ और यहाँ से मैं बीच वाले सेंटर को भी एडजस्टमेंट कर लेता हूँ। और आपको कीबोर्ड से कंट्रोल ई बटन को प्रेस कर देना है, तो ये चारों फोटो एक ग्रुप में बन जाएगा। इस फोटो को आप कहीं पर भी एडजस्टमेंट अच्छी प्रकार से दोस्तों कर सकते हैं। चलिए मैं कुछ इस प्रकार से अपने बीच बीच में यहाँ पर एडजस्टमेंट किया और फिर से आपको अल्ट और शिफ्ट को प्रेस रखना है दोस्तों और अपने माउस से इसको नीचे को ड्रैग करना है। तो देख सकते हैं कि आपका डबल डुप्लीकेट लेयर एक और बनकर तैयार हो चुका है दोस्तों। तो इस प्रकार से दोस्तों मैंने अपने पेज पर आठ फोटो इस प्रकार से दोस्तों सेट कर लिया है, यानी कि चार ऊपर हो गया और चार नीचे हुआ दोस्तों। तो दोस्तों आप इसी प्रकार से अपने Adobe Photoshop में किसी भी फोटो को बैकग्राउंड को चेंज कर कर उसमें कलर को सिलेक्ट कर कर और इस प्रकार से दोस्तों पासपोर्ट साइज फोटो बना सकते हैं दोस्तों। अब चलिए मैं आपको समझाता हूँ कि इसको प्रिंट कैसे निकाला जाता है। तो प्रिंट निकालने के लिए दोस्तों आपको फाइल पर क्लिक करना होता है। उसके बाद आपको यहाँ से अपना प्रिंट कमांड देना देना है। जैसे कि देख रहे हैं कि यहाँ पर आपको प्रिंट पर क्लिक किया जाए दोस्तों तो ये आपको प्रीव्यू दिखाएगा, यानी कि यहाँ भी तो मेरे कंप्यूटर में प्रिंट ऑप्शन सिलेक्ट नहीं है दोस्तों, तो इसलिए नहीं कुछ दिखा रहा है। यहाँ से मैं इसको कैंसिल कर देता हूँ। अगर जो आपके कंप्यूटर में प्रिंट कनेक्ट रहेगा दोस्तों तो आपको ऑटोमेटिक दिखा देगा कि आपको अपना प्रिंट को सिलेक्ट करना है दोस्तों। उसके बाद आप अपना प्रिंट निकाल सकते हैं दोस्तों।
तो मैं इसको क्या करता हूँ दोस्तों, मैं फाइल पर क्लिक कर कर इसको मैं सेव कर लेता हूँ। मैं यहाँ से सेव कर लेता हूँ और सेव में करता हूँ पीडीएफ फॉर्मेट में यहाँ से मैं सेव कर लेता हूँ दोस्तों, ताकि मैं कहीं जहाँ पर भी प्रिंट रहेगा वहाँ पर मैं जाकर इसको निकाल लूँगा दोस्तों। तो आपको भी दोस्तों अगर जो आपके पास भी प्रिंटर नहीं है तो आप इस भी इसका पीडीएफ फॉर्मेट में इसको सेव कर सकते कर सकते हैं दोस्तों। मैं फाइल नेम दे देता हूँ और इसको मैं लोकेशन डेस्कटॉप में सेव कर देता हूँ दोस्तों, यानी कि ये पीडीएफ में मेरा सेव हो जाएगा और इसको मैं कहीं पर भी जाकर इसको निकाल सकता हूँ दोस्तों। तो दोस्तों यदि आपको वीडियो ठीक लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल पर नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दिया दोस्तों, क्योंकि हम कंप्यूटर से रिलेटेड इस प्रकार से वीडियो बनाते रहते हैं। वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।